ये है बिना गैस जलाए रक्षाबंधन स्पेशल मिठाई। हेलो फ्रेंड्स, Shail's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम shailskitchen में बनाने जा रहे हैं रक्षाबंधन स्पेशल मिठाई, जिसे हम बिना मावा, बिना घी, बिना चाशनी, बिना गैस जलाए सिर्फ 10 मिनट में बनाकर इसको तैयार करेंगे, और वो भी घर में रखे कुछ ही सामान से। यह मिठाई देखने में जितनी सुंदर लगती है, उससे ज़्यादा खाने में ज़बरदस्त होती है। इसका टेस्ट बहुत लाजवाब होता है। फ्रेंड्स, आप वीडियो पूरा फुल वॉच करें। आइए इस शानदार मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इस शानदार मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट लिया है और एक कटोरी पिसी चीनी ली है और एक कटोरी मैंने मिल्क पाउडर लिया है और कुछ मैंने नट्स लिए हैं जिसमें काजू और बादाम ऐड किए हैं। इसके बाद हम एक बड़ा बोल लेंगे और उसके बाद दो कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट इसमें डाल देंगे और उसके बाद एक कटोरी पिसी चीनी और एक कटोरी मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। अगर आप तेज़ मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें चीनी की क्वांटिटी बढ़ा लीजिए। अब हम सारे मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसे किसी भी कटोरी से नाप लो या और इसी रेशो के हिसाब से आप सारा सामान ले लो। आप इसमें मिल्क पाउडर ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत ही क्रीमी टेस्ट आता है और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम ठंडे दूध से इसका एक डो तैयार कर लेंगे। ध्यान रहे दूध थोड़ा-थोड़ा ही डालें क्योंकि हमने इसमें पिसी चीनी ऐड की है जो बहुत जल्दी इस मिश्रण को सॉफ्ट कर देगी। इस मिठाई का टेस्ट इतना लाजवाब होता है कि जो इसे एक बार खाएगा और बार-बार इसे बनाएगा। इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप ये शानदार मिठाई आप त्यौहार पर ज़रूर बनाएं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारा ये डो अच्छे से तैयार हो गया है। हमें इसी तरीके का रखना है, इसे ना ज़्यादा टाइट रखना है ना ज़्यादा लूज़ रखना है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए थे उसको हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे या मिक्सी से भी आप ग्राइंड कर सकते हैं। इसको हमें कोर्सली ग्राइंड करना है, पाउडर फॉर्म में नहीं बनाना है। इसे थोड़ा दरदरा रखेंगे। आप अपनी पसंद से और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं और ड्राई फ्रूट्स अगर ऐड ना करना चाहें तो आप अपनी पसंद से इसकी कुछ भी और चीज़ से फिलिंग बना सकते हैं। इसके बाद मैंने पहले से केसर को पानी में भिगोकर रखा था। इसे दो चम्मच हम अपनी फिलिंग में डालेंगे और जो नारियल का मिश्रण बनाया था उसे थोड़ा सा फिलिंग में ऐड करके इसका भी एक टाइट डो तैयार कर लेंगे। इसके बाद हाथ में थोड़ा घी लेकर, जिससे हमारे हाथ चिकने हो जाएं, छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। मैं इसके सेवन बॉल्स बनाकर तैयार करूंगी, जिससे हमारी मिठाई के फोर्टीन पीस बनकर तैयार होंगे और हमारी ड्राई फ्रूट फिलिंग्स के सारे बॉल्स बनकर तैयार हैं।
फिर इसी तरीके से हम नारियल के डो के भी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे, मगर इससे थोड़े साइज़ के बड़े बनाएँगे। इससे भी हम सेवन बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे। ये बहुत ही ईजिली बन जाते हैं, बस हमें ध्यान रखना है कि हमारा डो ना ज़्यादा टाइट हो और ना ज़्यादा लूज़ हो। और इसी तरीके से हम अपने सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। ये हमें पेड़े नुमा बॉल्स बनाने हैं। अब हमें बड़े वाले बॉल्स को लेना है, यानी नारियल वाले बॉल्स को लेना है और हथेली से दबाना है और फिंगर से इस तरीके से दबाकर हमें इसे गोल फैला लेना है। और उसके बाद फिलिंग वाली बॉल को अंदर रखकर अच्छे से सब तरफ़ से कवर कर देना है और चिकना बना लेना है। आप इसे स्टफ्ड पेड़ा या काजू कचौड़ी की शेप दे सकते हैं, जैसा मार्केट में मिलते हैं। हम इस तरीके से इसे दबाकर इस तरीके से हम इसे गोल सब तरफ़ से करके तैयार कर लेंगे। मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। इसी तरीके से हम इसे हथेली और उंगलियों से दबाकर फैला लेंगे और फिलिंग वाली बॉल्स अंदर रख के इसको सब तरफ़ से अच्छे से कवर कर देंगे और इसे चिकना बनाकर हम कचौड़ी नुमा इसे शेप दे देंगे। इसी तरीके से मैं अपनी सारी मिठाई बनाकर तैयार कर लूँगी। और आप देख सकते हैं कि इसी तरीके से मैंने सारी मिठाई अपनी बनाकर अच्छे से तैयार कर ली है। और इस मिठाई को तैयार करने के बाद आप इसे सिल्वर वर्क लगा सकते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लगाना चाहें तो लगाइए, वरना स्किप कर दीजिए। मैं इसको बिल्कुल मार्केट जैसी मिठाई बना रही हूँ, इसलिए मैं लगा रही हूँ, ये दिखने में सुंदर लगती है। इस मिठाई को आप किसी भी त्यौहार या ओकेज़न पर आप पहले से बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। ये 10 से 15 दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। इसके बाद हम अपनी मिठाई को बीच से कट कर लेंगे। आज मैं इसे बहुत ही सुंदर शेप देने जा रही हूँ। देखिए हमारी फिलिंग कितनी अच्छे से दिख रही है और कितने अच्छे से सेट हो गई है। इसी तरीके से मैं सारी मिठाई को बीच में से कट कर लूँगी। इसके में एक पीसेस से हमारे दो पीसेस मिठाई तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारी मिठाई कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई है। इसी तरीके से मैं सारी मिठाई बीच में से कट कर लेती हूँ। अब हम इस मिठाई को और अच्छा सुंदर बनाने के लिए हमने जो केसर वाला पानी लिया था उसको मैं मिठाई पर इस तरीके से लगा देती हूँ। और मिठाई पर केसर वाला पानी लगाने के बाद मैं इसे पिस्ता और गुलाब की पत्तियों से गार्निश कर देती हूँ, जिससे हमारी मिठाई दिखने में और ज़्यादा सुंदर लगेगी। वाह, लग रही है ना बहुत महँगी मिठाई जिसे हमने बहुत सस्ते में घर पर बिना गैस जलाए बना लिया है। जब घर पर इतनी महँगी और सुंदर मिठाई बन जाएगी तो बाज़ार से क्यों लाना है। आप रक्षाबंधन पर अपने भाई के लिए ये मिठाई ज़रूर बनाएं। मैं आपको एक पीस तोड़कर दिखा रही हूँ। देखिए कितना टेम्पटिंग हमारी मिठाई लग रही है और बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। ये मिठाई आप जब बनाएंगे तो ये सभी को बहुत पसंद आएगी। इस लाजवाब और शानदार मिठाई को आप ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये शानदार मिठाई कैसी लगी। फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और ऐसी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।